ऑलमोस्ट आपको सेम तरह का पैटर्न देखने को मिलेगा। और इससे क्या होगा कि आप फ्यूचर में ये जज कर पाएंगे कि प्राइस यहाँ पर से किस डायरेक्शन में जा सकती है। हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे F&O stock के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर आपको आने वाले समय में एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है हमारे पास टाटा कम्युनिकेशन का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री पॉइंट होगा, क्या हमारा स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। तो आइए सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट कर लेते हैं। एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखना है जिससे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक काइंड ऑफ डब्लू पैटर्न बना रखा था एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है डब्लू पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर ये भी नोटिस कर सकते हैं कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान में रखना कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 1900 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है 1800 रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 1935 का, सेकंड टारगेट है 1958 का एंड इसके बाद जो स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई की तरफ निकल जाएगा। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है अदानी इंटरप्राइजेज का और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। याद रखिएगा आप ट्रेडिंग कर रहे हैं, इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, आपके स्टॉक सिलेक्शन का जो रीजन होना चाहिए वो पूरी तरह से लॉजिकल होना चाहिए। इससे क्या हुआ कि आप लॉन्ग रन में एक अच्छा पैसा बना सकते हैं। अब बात करते हैं कि हमने इस स्टॉक को क्यों सिलेक्ट किया है। तो एक सिंपल सा चैनल पैटर्न, तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि ये जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से इस चैनल में ट्रेड कर रहा था एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है चैनल पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, मैं आपको ये भी बता दूं कि जितने भी अदानी ग्रुप के स्टॉक हैं वो थोड़ा सा न्यूज़ पर चलते हैं। तो जब भी आप इसमें ट्रेड कर रहे हैं या इन्वेस्ट कर रहे हैं थोड़ा सा इस बात को ध्यान में रखिएगा, क्योंकि न्यूज़ आपके कंट्रोल में नहीं है, क्योंकि आपको नहीं पता कि आउट ऑफ द मार्केट क्या हो रहा है, एक्सटर्नल फैक्टर क्या करें। हम लोग सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल को फॉलो कर सकते हैं और इसके बारे में स्टडी कर सकते हैं, बट जो एक्सटर्नल न्यूज़ है वो पूरी तरह से आपके कंट्रोल के बाहर में है। तो जब भी इसमें ट्रेड या इन्वेस्ट करें थोड़ा सा इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब बात करते हैं लेवल्स की।
तो अगर ये स्टॉक डबल थ्री फाइव जीरो के अगर ऊपर निकलता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि आ रहा है three double two zero rupees closing basis पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा थ्री फोर फाइव जीरो का, सेकंड टारगेट है हमारे पास थ्री फाइव नाइन जीरो का एंड थर्ड टारगेट हमारे पास आ रहा है थ्री सिक्स फाइव जीरो का। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है ASIANPAINT का और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। इसको हमने रिसेंटली डिस्कस किया था इस वाले कैंडल पे, जहां पर प्राइस क्या हो रहा था, सपोर्ट से एक रिवर्सल ले रहा था। तो जैसा कि अगर आप मेरी वीडियोस देखते होंगे तो आपको पता होगा कि मैं जब भी बाय या सेल के लिए कहता हूं तो कैंडल के हाई या लो के ऊपर डिस्कस करता हूं। तो आप यहां पर देखेंगे कि ये जो कैंडल का हाई है वो कभी ब्रेक ही नहीं हुआ। अगर कैंडल का अगर हाई ब्रेक नहीं हो रहा है that means कि हमारे पास कोई भी एंट्री ही नहीं बनी। अब बात करते हैं कि आज हमने इस स्टॉक को क्यों सिलेक्ट किया है। तो हमने लास्ट टाइम भी डिस्कस किया था कि जब भी प्राइस इस लेवल को टच करती है तो हमें हमेशा अप साइड में एक बड़ा मूव देखने को मिलता है। जैसा कि आप यहाँ पर भी देख सकते हैं प्राइसेस को ब्रेकआउट देता है एंड अप साइड में एक बड़ा मूव देखने को मिलता है। आप यहाँ पर भी देख सकते हैं ऑलमोस्ट आपको सेम तरह का पैटर्न देखने को मिलेगा और इससे क्या हुआ कि आप फ्यूचर में ये जज कर पाएंगे कि प्राइस यहाँ पर से किस डायरेक्शन में जा सकती है। उसी प्रकार से आप ये भी नोटिस करेंगे कि जब भी प्राइस इसको ब्रेक करती है, मतलब ये जो एरिया जो है इसको ब्रेक करती है, तो डाउन साइड में भी आपको बड़े मूव्स देखने को मिलते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे प्राइस ने इसको ब्रेकआउट किया, आई मीन टू से ब्रेकडाउन दिया, रिटेस्ट किया एंड यहाँ से एक डाउनफॉल। अगेन सेम चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिलता है और अगेन यहाँ पर सेम चीज़ हमें देखने को मिल रहा है। तो जब भी प्राइस इस लेवल को ब्रेक करती है तो हमें डाउन साइड में भी बड़े मूव्स देखने को मिलते हैं। और आज के दिन प्राइस ने एग्जैक्टली सेम चीज़ किया है। जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे इसने इस सपोर्ट का ब्रेकडाउन दिया है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है सपोर्ट का ब्रेकडाउन। उतना ही नहीं, आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है, मतलब कि इस ब्रेकडाउन को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान में रखना कि अगर प्राइस गिर रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बीरिशनेस का, और ऐसे केसेस में प्राइस के नीचे जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 2840 के अगर नीचे जाता है तो हमें अच्छी सेलिंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग हाई जो कि आ रहा है two nine six zero rupees closing basis पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 2830 का, सेकंड टारगेट है 2755 का और थर्ड टारगेट है हमारे पास 2700 का। अब आइए देखते हैं इसका लास्ट स्टॉक और ये है DIVISLAB का।
और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। लास्ट टाइम हमने इसको समवेयर यहाँ पर डिस्कस किया था एंड आपको अपसाइड में काफ़ी बेहतरीन मूव देखने को मिला होगा। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा मूव देखने को मिल जाए डाउन साइड में, क्योंकि ये जो स्टॉक है ये F&O में है। तो F&O में क्या होता है कि आप इसे पोजिशनली बाय भी कर सकते हैं और पोजिशनली सेल भी कर सकते हैं। अगर कोई भी स्टॉक सिर्फ और सिर्फ अगर कैश सेगमेंट में, तो आप उसे पोजिशनली बाय तो कर सकते हैं, लेकिन आप उसे पोजिशनली सेल नहीं कर पाएंगे। आप इसको सिर्फ और सिर्फ इंट्राडे में सेल कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस स्टॉक की कि आज हमने इसको क्यों सेलेक्ट किया है। अगेन एक एरिया को ड्रॉ करने जा रहे हैं, जैसा कि अभी हमने ASIANPAINT में देखा था, और आपको सिर्फ और सिर्फ इसी एरिया पर फोकस करना है कि प्राइस यहाँ पर किस तरह से बिहेव करता है। जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे प्राइस ऊपर जाता है, सेम लेवल को टच करता है एंड अगेन हमें अप साइड में बड़ा मूव देखने को मिलता है। आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, यहाँ पर भी देख सकते हैं, यहाँ पर एक ब्रेकआउट देता है एंड अप साइड में बड़ा मूव। सेम चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है और सेम चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और अभी जो प्राइस है एग्जैक्टली सेम लेवल पर ट्रेड कर रहा है। बट अगर आप ओवरऑल स्ट्रक्चर अगर आप इस स्टॉक का देखेंगे तो ये जो स्टॉक है ये है डाउन ट्रेंड में, तो हम लोग डाउन साइड के ही पोजीशन बनाने की कोशिश करेंगे जब प्राइस इस सपोर्ट को ब्रेक करेगा। जैसा कि आप यहाँ पर नोटिस करेंगे, मैं इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर देता हूँ जिससे चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आए कि जब भी प्राइस इस लेवल को ब्रेक करती है तो हमें डाउन साइड में भी बड़े मूव्स देखने को मिलते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं, मतलब ये एक ऐसा लेवल है जहाँ से आपको बड़े मूव्स देखने को मिलते हैं, आइदर अप साइड और डाउन साइड। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 3525 के अगर नीचे जाता है तो हमें एक अच्छी सेलिंग देखने को मिल सकती है और जो हमारा स्टॉप लॉस होगा वो होगा 3675 रुपीज़ क्लोजिंग बेसिस पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 3425 का, सेकंड टारगेट है 3340 का और जो हमारा थर्ड टारगेट आ रहा है वो आ रहा है 3255 का। तो I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.